नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं वरीशा आपके साथ। चलिए नजर डालते हैं देश विदेश की 10 प्रमुख खबरों पर। चिराग पासवान ने केंद्रीय मंत्री बनने के बाद रविवार को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से पहली बार मुलाकात की। हाजीपुर से सांसद पासवान ने कहा कि इन दिनों बिहार में निर्माणाधीन पुल गिरने की घटनाएं सामने आ रही हैं, इसको लेकर मुख्यमंत्री के समक्ष चिंताएं व्यक्त की हैं। मुख्यमंत्री ने भी आश्वासन दिया कि जल्द से जल्द इन विषयों को लेकर संबंधित विभागीय कार्यवाही की जाएगी। बिहार के उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा ने लालू यादव और तेजस्वी यादव के पुल टूटने के बयान पर जोरदार हमला बोला है। विजय सिन्हा ने लालू परिवार को पुरानी बात याद दिला दी। विजय सिन्हा ने कहा कि भ्रष्टाचार में लालू परिवार इस कदर धंसा हुआ है कि उसकी मुखिया सजायाफ्ता होकर जिंदगी गुजारने को मजबूर है। विजय सिन्हा ने और भी कई तीखे हमले किए। भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार अगले 2-3 दिनों के दौरान उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उत्तर उत्तराखंड और राजस्थान में अगले 5 दिनों के दौरान उत्तर पूर्व में भारी बारिश होने की संभावना है। उत्तराखंड में अत्यंत भारी वर्षा के अलर्ट को देखते हुए रविवार को चारधाम यात्रा स्थगित कर दी। बिहार के 13 शहरों के लोगों के लिए अच्छी खबर सामने आ रही है। दरअसल बिहार के 13 शहरों में कैब सेवा शुरू की जाएगी। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि यात्रियों के सुविधा के लिए यह कदम उठाया गया है। लोगों को रात में आने जाने में परेशानी होती थी, अब इस परेशानी का निदान हो जाएगा, साथ ही रोजगार भी बढ़ेगा। विजय सिन्हा ने कह दी लालू के दिल पर चोट लगने वाली बात, सियासत हुई तेज। बिहार के उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा ने लालू यादव और तेजस्वी यादव के पुल टूटने के बयान पर जोरदार हमला बोला है। हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बगहा को नए राजस्व जिला बनाने का आश्वासन दिया है, जिसके बाद से बिहार में एक और नए जिले बनने की मांग तेज हो गई है। बता दें कि बिहार में फिलहाल कुल 38 जिले हैं। नीतीश कुमार का बिहार की सत्ता में आने के बाद से एक भी नए जिले का निर्माण नहीं हुआ है। बिहार में आखिरी नया जिला राबड़ी देवी के शासनकाल में अरवल को बनाया गया था। वर्ल्ड चैंपियंस ऑफ लेजेंड्स लीग में पाकिस्तान चैंपियंस ने इंडियन चैंपियंस को करारी मात दी। इसमें 68 रनों से हार हरा दिया। इस मैच में इंडिया चैंपियंस को बल्लेबाज अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए। सुरेश रैना ने जरूर अर्धशतक लगाया, लेकिन वह टीम को जिता नहीं पाए। दुनिया भर में प्रसिद्ध भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा को देखने के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू उड़ीसा के पुरी पहुंची। यहां पर उन्होंने जगन्नाथ यात्रा रथ यात्रा में भगवान के दर्शन किए। इस दौरान उनके साथ राज्य के मुख्यमंत्री मोहन मांझी और पूर्व मुख्यमंत्री नवीन पटनायक भी मौजूद रहे।
न्यायिक जांच आयोग चश्मदीदों के बयान दर्ज करने के लिए हाथरस पहुंच गया है। हाथरस में 2 जुलाई को भोले बाबा के सत्संग के दौरान हुई भगदड़ में 123 लोगों की जान चली गई थी। बिहार में भा, भा, भारी बारिश के मौसम में पुल और पुलों के टूटने का सिलसिला जारी है। इसी क्रम में पूर्व चंपारण के मधुबन प्रखंड के गांव में 2 लाख रुपए की लागत से बनी आरसीसी पुलिया ध्वस्त होकर भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई। तो फिलहाल देश विदेश की 10 प्रमुख खबरों में इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।